नमस्कार दोस्तों, बारहवीं कक्षा के जो विद्यार्थी हैं जो इस बार ट्वेल्थ के एग्ज़ाम देने जा रहे थे, उनके लिए एक बड़ी महत्वपूर्ण सूचना आज आई है तेईस मई को। आपको मालूम होगा कि कल जो देश के शिक्षा मंत्री हैं श्री रमेश पोखरियाल निशंक, उन्होंने जो अनाउंस किया था कि अभी जो बारहवीं की परीक्षाएं हैं उसके लिए सुझाव राज्यों से आमंत्रित किए हैं कि उसको कैसे किया जा सकता है, और उसके लिए तीन विकल्प सभी राज्यों को दिए गए हैं। शिक्षा मंत्रियों को सुझाव देने के लिए कहा गया है कि किस तरह से हम परीक्षाएं करा सकते हैं। उसी के संबंध में आज तेईस मई को एक जो सीबीएसई जो बारहवीं की परीक्षा कराती है, सीबीएसई बोर्ड जो है देश भर के अंदर परीक्षाएं कराता है, उसकी ओर से ये सूचना आई है कि जो 26 तारीख से 31 जुलाई के बीच में जो शेड्यूल्ड थे जो एग्ज़ाम्स ट्वेल्थ क्लास के, उनको फ़िलहाल पोस्टपोन कर दिया गया है और इसकी सूचना शीघ्र ही एक तारीख को दी जाएगी कि ये एग्ज़ाम्स कैसे कराए जाएंगे। अभी राज्यों से ये सूचना मांगी गई है कि आप इस बारे में अपने क्या सुझाव दे सकते हैं। उसमें से कुछ विकल्प उनको दिए गए हैं, जैसे कि एक विकल्प ये दिया गया है कि जितने भी एग्ज़ाम्स बारहवीं कक्षा के हैं उसमें सभी एग्ज़ाम्स ना लेकर के जो महत्वपूर्ण एग्ज़ाम्स हैं विषयों के, उनको ले लिया जाए और उसी के आधार पर अन्य विषयों का मार्क्स भी दे दिए जाएं। फॉर एग्जांपल बात करते हैं, जैसे बारहवीं कक्षा में मान लीजिए कॉमर्स स्ट्रीम में बहुत सारे जो सब्जेक्ट्स हैं, मैथ्स है, अकाउंटेंसी है, बिजनेस स्टडी है, इकोनॉमिक्स है, ये सारे सब्जेक्ट, हिंदी इंग्लिश हैं, ये सब सब्जेक्ट्स हैं। तो उसमें से आप कोई भी तीन विषय के सीबीएसई एग्ज़ाम ले, अकाउंटेंसी, मैथ्स और इकोनॉमिक्स या इस तरह से, और बाकी दो या तीन सब्जेक्ट के मार्क्स जो हैं उसी के एवरेज करके लगा दी जाएं। फॉर एग्जांपल अगर किसी विद्यार्थी के मार्क्स मान लीजिए तीन विषयों के अंदर अगर मान लीजिए एट्टी, नाइन्टी और सेवेंटी हैं, तो इसका अर्थ है थ्री सब्जेक्ट्स का जो एवरेज है वो एट्टी आता है, और थ्री सब्जेक्ट्स का अगर एटी आ रहा है तो उसके बाकी दोनों सब्जेक्ट्स में भी मार्क्स एटी एटी ही कंसीडर किए जाएं। एक तो तरीका ये उन्होंने बताया है कि एक विकल्प ये है। दूसरा ये है कि वो जो सब्जेक्ट्स हैं, कौन से सब्जेक्ट्स के एग्ज़ाम देने हैं, ये हम बच्चे को चॉइस दे दें कि वो पाँच में से कौन से तीन या चार सब्जेक्ट चूज़ करते हैं या छः में से कौन से चार सब्जेक्ट चूज़ करते हैं, ये बच्चों को ऑप्शन दे दिया जाए। तीसरा एक विकल्प है कि ऑल्टरनेटिव जो आंसर टाइप जो क्वेश्चंस होते हैं, मल्टीपल चॉइस ऑब्जेक्टिव टाइप, उसमें ऑब्जेक्टिव टाइप ही पेपर लिया जाए, यानी कि जो तीन घंटे का पेपर होता था वो तीन घंटे का पेपर न लेकर के वो पेपर आपका डेढ़ घंटे का, एक घंटे का लिया जाए और उसी के आधार पर फिर मार्किंग की जाए। ये भी एक ऑप्शन दिया गया है। अब इसमें से सुझाव देने के लिए राज्यों के शिक्षा मंत्रियों को समय दिया गया है कि वो एक तारीख से पहले पहले अपने सुझाव दें, ताकि एक जून को सीबीएसई इसके बारे में अंतिम निर्णय तक पहुंच सके, जिसकी सूचना, जिसकी अनाउंसमेंट स्वयं फिर बाद में शिक्षा मंत्री देश के जो हैं वो करें कि किस तरह से आगे सीबीएसई बारहवीं कक्षा की परीक्षाएं लेगी। तो आप सभी बारहवीं के कक्षा के बच्चों को हमारी ओर से शुभकामनाएं। आप अपनी तैयारी करते रहें, चाहे जिस भी मोड में एग्ज़ाम हो, हमें अपनी तैयारी पूरी रखनी चाहिए। और इस संबंध में जैसे ही कोई नई सूचना प्राप्त होती है, हम आपके साथ तुरंत इसको शेयर करेंगे। धन्यवाद।
यदि आप चाहते हैं कि आप तक हमारे एजुकेशनल और मोटिवेशनल वीडियोस तुरंत पहुंचते रहें तो आप जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियोस को शेयर और लाइक करते।